एक गाउं में एक मूटा साहुकार रहता था वो बहुत आलसी और बेमान था दिन भर अपनी दुकान पर बैठा नौकरों पर हुकम चलाता और ग्राहको को सामान को कम तौल के देता बाबुजी दो किलो आटा दे दे जिये अरे दिनो जरा इस हरिया के लिए आटा तो तौल दे जी सरकार अरे अरे ये क्या कर रहा है पूरी दुकान इसे दे देगा क्या अरे पर सेट जी मैंने तो दो ही किलो मुझसे जबान लडाता है कल से काम पर मता ना नहीं नहीं माफ कर देजे सेट जी गलती से ज्यादा तोल दिया दिनों थेले में से 200 ग्राम आटा कम कर देता है सेट जी ये आटा तो कम है कम है तो जा कहीं और से ले ले कैसे कैसे फटीचर आ जाता है मुझे नाप तोल समझाने पर आप तो जानते हैं सेट जी इस गाउं में सिर्फ एक आपकी ही तो दुकान है हम गरीबों पर दया करिए बड़ी मैनत के पैसे लेकर आए है अरे तो मेरा आटा क्या मुफ्त का है लेना है तो ले वनना चलता बन हर्या आटे की थैली उठा कर दुखी मन से चुपचा पाँ से चला जाता है अपने दिन विजे अपने कमरे में बैठा है अरे मोहन तुम आव आव भागिवान सुनती हो मेरा बजपन का सखाया है ज़रा जल्दी से बढ़िया भोजन का प्रबंद करो कैसा है विजे तु तो बहुत बड़ा आदमी बन गया है ये बंगला गाडिया अरे बस सब दिमाग का खेल है तेरी सुनारी की दुकान कैसी चल रही है बस मित्रसक से रोटी की व्यवस्ता हो जाती है अरे थोड़ी बुद्धी लगा तो रोटी के साथ साथ नोटों की भी व्यवस्ता हो जाएगी क्या मतलब? मतलब ये कि पूरे गाउं में सिर्फ एक तेरी ही सोने जान्दी की दुकान है अगर तु थोड़े नुकसान में भी लोगों को सामान देगा तो उन्हें तो लेना ही पड़ेगा ना? वरना बार-बार खरीदारी करने शहर जाना पड़ेगा तो तु ज़्यादा कीमत में कम जामान दिया कर अरे भई ये तो बेई मानी हुई अरे तो तो तु इमानदारी से कौन सा कलेक्टर बन गया हा? ये देख जरासी बेई मानी ने मेरे घर का नक्षाई बदल दिया नहीं नहीं मित्र ऐसे पैसे तो आ भी जाएंगे तो साथ में बद दूआ लेकर आएंगे किसी के मैनत की कमाई को मैं ऐसे बेई मानी से नहीं हड़प सकता तो अपने इमान की चटनी बना और जिन्दगी भर उससे रूखी रोटी खा ऐसी बात नहीं है मित्र मेरी मानो तो तुम भी ये सब काम छोड़ दो वरना एक दिन पच्चताना पड़ेगा तब ही विजय की पतनी खाना लेकर आती है कुछ दिन बाद विजय की घर इंकम टेक्स की रेड़ पड़ जाती है ये भगवान इन्हें मेरा पता किस ने दे दिया तुमने पेशले दस सालों से इंकम टेक्स जमा नहीं किया है तुम्हारी दुकान, जमीन, जॉइदाद सब जब तकिया जाता है विजय की दुकान और बंगले पर ताला लग जाता है वो जूपड़ी में रहने पर मजबूर हो जाता है देखे जी, ये कुछ गहने है मेरी माने दिये थे और मैंने ना इन्हें बगीचे में छुपा दिये थे आप इन्हें बेचकर कुछ पैसे ले लीजिये और शहर जाकर कोई नया धन्दा कर लीजिये ठीक है भागवान, कल ही जाता हूँ विजय अगले दिन मोहन की दुकान पर पहुँचता है विजय तुम, अरे ये क्या खस्ता हाल बना रखा है मित्र अरे क्या बताऊं तुमसे जाने किसकी बुरी नजल लग गई, सब चौपट हो गया खेर, ये कुछ गैने है, आट नो तॉला सोना होगा मुझे इसके बदले पैसे दे दो, कुछ नाया इंतजाम करता हूँ वो तो ठीक है, पर मैं तुमें पांच तॉले के ही पैसे दूँगा क्या? तुम ही ने तो सिखाया है मित्र अरे पर अभी मेरे बहुत बुरे दिन है, ले देकर बस ये ही गैने बचे है मेरे पास ये सब सोचूँगा, तो पैसे कब कमाऊंगा? तुम ही समझा रहे थे ना? ठीक है, जितना मुनासिब समझो दे दो विजे पांच तोले के पैसे लेकर दुखी होता हुआ शेहर के और चला जाता है उदर मुहन विजे के घर जाकर उसकी बीवी को बाकी के पैसे देकर पूरी बात बताता है घर का जरूरी खाने पिने का सामान भी रखवा देता है भाया आपका ये उपकार रहेगा आरह नहीं नहीं भावी ये तो मेरा फरज है मैंने जो कुछ भी किया विजय को सही राह दिखाने के लिए शाम को जब विजय वापस आता है उसकी पत्नी उसे पूरी बात बताती है मैं बहुत शर्मिंदा हूँ ये मेरे कर्मों का ही नतीजा है जो आज हमें ये दिन देखना पड़ रहा है कोई बात नहीं जी देर आए दिरस्ता आए जो हुआ सो हुआ अब नया काम पूरी लगन और इमानदारी से करियेगा जी शिक्षा बेहिमानी से कमाया गया धन कभी सच्चा सुख नहीं दे सकता